हेलो फ्रेंड्स, आप कैसे हैं? आज हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही फेमस कोटेशन के बारे में, that is you are the average of the five people you spend the most time with. तो एक ये बहुत ही सही कोट है और एक बहुत ही सही कोटेशन है, जिसका मतलब ये है कि आप मेजॉरिटी टाइम किन लोगों के साथ स्पेंड करते हो वो डिटरमाइन करेगा कि आप फ्यूचर में क्या करने वाले हो। जैसे मैं फ़िलहाल कॉलेज में जा रहा हूँ और मुझे काफ़ी टाइम हो गया कॉलेज में जाते हुए, तो मैंने ये एक्सपीरियंस करा है कि अगर मेरा जो फ्रेंड्स ग्रुप है वो इस टाइप का है कि वो हर टाइम पार्टी वगैरह के बारे में ही सोचते हैं या फिर मस्ती मज़े के बारे में ही सोचते हैं, तो मेरा भी माइंड वहीं पे डाइवर्ट हो जाता है, जैसे ना तैसे मैं चाहूँ या ना चाहूँ। लेकिन अगर मैं उस ग्रुप का पार्ट हूँ जो बीच बीच में कुछ नॉलेजेबल बातें करता है या पढ़ाई की बात करता है या फिर उनको लाइफ में क्या करना है, उनको पैसे कैसे कमाने हैं, इस टाइप की बातें करते हैं, तो मेरा भी माइंड ऑटोमेटिकली उस डायरेक्शन में शिफ्ट हो जाता है। और ये एक छोटे बच्चे के साथ भी एक्सपीरियंस किया जा सकता है और एक किसी बड़े एक्सपीरियंस्ड इंडिविजुअल के साथ भी एक्सपीरियंस किया जा सकता है। तो I think आपको मेरा एक कोटेशन जो कि हम सबको पता है समझ में आया होगा और आप इसको अपनी लाइफ में एक अच्छे फॉर्म में इम्प्लीमेंट भी कर सकेंगे। Thank you very much.